हर ठंड में मैं एक बार ये अचार ज़रूर बनाती हूँ, सबको बहुत पसंद है। ये ले लिया है मैंने गोभी, गाजर और मूली। इन तीनों चीज़ों को साफ़ करके धो के अच्छे से और काट लिया है। आपको जितने बड़े पीसेस चाहिए आप उस शेप में काट लीजिए। और सब्जियां और भी कुछ मिक्स करनी है, जैसे कि सेम की फली होती है या मटर के दाने, वो भी आप इसमें मिक्स करेंगे ना तो बड़े अच्छे लगते हैं। और नमक और हल्दी डाल के ना इसको ज़रा सा हम जैसे कोई नीचे आप इसमें पॉट रख दीजिए। ये देखिए मैंने कटोरा रख दिया, जिससे एक्स्ट्रा जो भी पानी रहेगा ना तो उसमें निकल जाएगा। और फिर इसको हम धूप में थोड़ा सा करीब 4 से 5 घंटे हम धूप दिखा देंगे तो एक्स्ट्रा पानी है जो सूख जाएगा। और फिर अब हम इसके अचार की मसाले की तैयारी करेंगे। ये अचार ना थोड़ा सा आप ज़्यादा बना के रख लीजिए, 5-6 महीने तक आप इसको बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं और बड़ा टेस्टी लगता है। तो ये मैंने मसाले के लिए राई दाल ले ली है। यदि आपके पास राई दाल नहीं हो तो जो नॉर्मल काली सरसों आती है उसको भी आप ले सकते हैं। और सौंफ ले ली है मैंने और मेथी दाना, मेथी उन दोनों के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम रहेगी। और इनको धीमी आंच पे 5-7 मिनट भून लिया है। और फिर हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। बहुत सारे मसाले इसमें नहीं लगते हैं और बड़ा इजीली बन जाता है और टेस्टी तो लगता ही है। और ये देखिए अब मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है, सरसों का लीजिए, और इसको हम अच्छे से गर्म करके और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और फिर हम इसमें डाल दिए हींग और वो जो मसाला पीसा था उसको। तो बिल्कुल हल्के गर्म में ये सब चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। हल्दी पाउडर डाल देंगे और ये डाल दिया मैंने लाल मिर्च पाउडर। यदि आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल दीजिए, नहीं तो तीखी मिर्च कम डालिए और थोड़ा सा देगी मिर्च भी डाल सकते हैं। और ये मैंने डाल दिया कलौंजी या फिर इसको आप करायल जो भी बोलते हैं वो डाल दिया। और सब चीज़ों को मिक्स करके और ये जो सब्जियां हैं ना अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप इसमें चाहें तो कुछ हरी मिर्च काट के नींबू और अदरक भी मिक्स कर सकते हैं, वो भी इसमें अच्छा लगेगा। बट अभी तो मैं फ़िलहाल ये तीन चीज़ों से ही बना रही हूँ और इन्हीं का ही स्वाद बड़ा अच्छा लगता है। अब देखिए नमक हमने पहले भी डाला था तो अब उसके अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे, तो ज़्यादा नहीं हो, टेस्ट कर लीजिएगा। और सब चीज़ें जब मिक्स हो जाएंगी तो फिर हम लास्ट में इसमें vinegar डाल देंगे, तो इससे इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाएगी। तो बस अब ये अचार रेडी है खाने के लिए। बट इसको 1-2 दिन रख के फिर खाएंगे ना तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा, अच्छे से सारे फ्लेवर सब्जियों में आ जाएंगे। तो अब इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए और आराम से ये 5-6 महीने चल जाएगा, क्योंकि हमने vinegar डाला है। तो आप एक बार इस तरीके से अचार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा।